हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N one Android mobile phone में आप जो है power power on sound setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये पावर ऑन साउंड सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद कैसे काम करेगी, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको जो है नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको ये साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है पावर ऑन साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। पावर ऑन साउंड के <coughs> इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। तो ये सेटिंग जो है आपकी इनेबल हो जाती है पावर ऑन साउंड, ठीक है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को जो है पावर ऑफ करेंगे, फिर इसके बाद पावर ऑन करेंगे, ठीक है, तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो साउंड क्रिएट करेगा पावर ऑन होने तक, ठीक है। जितनी देर वो पावर ऑन होने का प्रोसेस लगेगा उतनी देर तक आपका फ़ोन जो है वो कुछ ना कुछ साउंड क्रिएट करेगा, जो कि आपके मोबाइल फ़ोन की डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अकॉर्डिंग सेट हो रखा होता है पहले से ही, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये setting power on sound setting enable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Micromax I N one Android mobile phone में, ठीक है। तो अब मैं आपको जो है ये पावर ऑन साउंड सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको अपना जो है सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है सर्च बार में टाइप करना है पावर ऑन साउंड। जो सेटिंग का नेम है वो आपको जो है यहाँ पर टाइप करना है। तो नीचे की साइड आपको एक ये ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है, पावर ऑन साउंड का। जब ये नीचे की साइड ऑप्शन शो हो जाएगा तो इसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूँढने का।